अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल जेके स्टडी में। जैसे कि आप सबको मालूम होगा, Jkssb की तरफ से पिछली बार सीबीटी टेस्ट बहुत सारे पोस्ट्स के लिए निकाला गया था। उनका जो डेट शीट था वो निकल कर आ चुका था, लेकिन आज Jkssb की तरफ से इसी के रिलेटेड एक बहुत ही बड़ी नोटिस निकाली गई है। वो नोटिस क्या है इस वीडियो में आपको दिखने को मिलेगा। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ डिस्ट्रिक्ट्स के लिए कि न्यू कट ऑफ क्या रहने वाला है और प्रीवियस कट ऑफ क्या था क्लास फोर्थ पोस्ट के लिए। यहाँ पर मैं आपको फुल डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। वीडियो को आपको एंड तक देखना है, वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि आपको इसी तरह सबसे पहले न्यू अपडेट्स इसी चैनल पर मिले। Let's start our video. दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक चैनल की लिंक दी गई है। चैनल का नाम है Jk Aspirants. वो एग्जाम से रिलेटेड या Jkssb की तरफ से जो भी न्यू नोटिफिकेशन आती है उसके रिलेटेड वो वहाँ पर वीडियोस अपलोड करते हैं। आप वहां पर उसे चेक कर सकते हो और वो सब्सक्राइब कर सकते हो। यहां पर आप देख सकते हो government of Jammu and Kashmir J and K service selection board की तरफ से एक न्यू नोटिस निकाली गई है जो कि कंप्यूटर बेस्ड रिटन टेस्ट के रिलेटेड है। दोस्तों यहाँ पर इन्होंने कहा है कि जितने भी कंप्यूटर बेस्ड रिटन टेस्ट थे बहुत सारे पोस्ट्स के लिए वो सब पोस्ट फोन हो गए। यहाँ पर आप देख सकते हो advertisement notice notification number 4, 5, 6 and 7 of 2020 और advertisement number of 1 and 2 of 2020। जितने भी यहाँ पर एग्जाम्स होने वाले थे 25 सितंबर से लेके फर्स्ट ऑफ अक्टूबर, वो सब एग्जाम्स पोस्ट फोन हुए हैं। पोस्ट फोन का रीज़न क्या है? कुछ अनअवॉइडेबल सर्कमस्टेंस Jkssb वालों के सामने आती है और उसी की वजह से Jkssb वालों ने जितने भी एग्जाम्स थे 25 ऑफ सितंबर 2021 से फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2021 तक वो सब पोस्टपोन किए गए हैं फर्दर ऑर्डर्स तक। उन, उनके लिए अब न्यू डेट शीट निकलेगा और वो डेट शीट आपको Jkssb की वेबसाइट पर इसी तरह एक ओरिजिनल नोटिस में निकाला जाएगा। अब मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाला है और प्रीवियस कट ऑफ क्या था क्लास फोर्थ पोस्ट के लिए। वीडियो को आपने एंड तक देखना है। यहाँ पर हम अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए प्रीवियस और न्यू कट ऑफ डिस्कस करने वाले हैं। अगर हम अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे, ओपन मेरिट में जो प्रीवियस कट ऑफ था वो 51.75 था और जो न्यू एक्सपेक्टेड कट ऑफ है ये रियल कट ऑफ नहीं है, ये एनालिसिस की गई है। जो न्यू एक्सपेक्टेड कट ऑफ होने वाला है वो 49.25 रहने वाला है। और एससी कैटेगरी के लिए प्रीवियस था 40.69 और जो न्यू रहने वाला है वो 37.75। इसी तरह यहाँ पर आरबीआई के लिए 48 था, इसी तरह न्यू जो कट ऑफ रहने वाला है वो 46.50 इसी के आसपास कट ऑफ रहने वाला है। एसटी की बात करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो प्रीवियस कट ऑफ 39 था और जो न्यू कट ऑफ रहने वाला है वो 36.75 इसी के आसपास रहने वाला है।
इसी तरह अगर हम ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात करेंगे, उसके लिए जो प्रीवियस कट ऑफ था वो 44.75, इसी तरह न्यू कट ऑफ रहने वाला है 42.25। A L C I B की बात करेंगे, उसके लिए प्रीवियस कट ऑफ था 42.76, इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हो न्यू कट ऑफ 38.35 रहने वाला है। पीएसपी की बात करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो प्रीवियस कट ऑफ 39.25 था और जो न्यू कट ऑफ रहने वाला है वो 35.85 रहने वाला है। सोशल कास्ट की बात करेंगे, उसके लिए प्रीवियस कट ऑफ था 48.25, अब जो न्यू कट ऑफ रहने वाला है 46.80 होने वाला है। ये था डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग के लिए। दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कि आपका कितना स्कोर है, उसी हिसाब से आपकी सिलेक्शन भी हो जाएगी। इसी तरह अगर हम बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे, प्रीवियस कट ऑफ और न्यू कट ऑफ की, ओपन मेरिट की बात करेंगे, प्रीवियस कट ऑफ 51.99 था, इसी तरह न्यू कट ऑफ 48.30 रहने वाला है। एससी का कट ऑफ यहाँ पर आप देख सकते हो प्रीवियस इतना था और जो न्यू कट ऑफ है वो 37.40 होगा। इसी तरह आरबीआई का प्रीवियस कट ऑफ 48.33 था, इसी तरह न्यू 45.80 रहने वाला है। एसटी की बात करेंगे, उसके लिए प्रीवियस कट ऑफ 44.29 था, इसी तरह न्यू कट ऑफ 41.89 रहने वाला है। ईवीएस की बात करेंगे, उसके लिए प्रीवियस कट ऑफ 48.03 था और जो new cut off expected cut off रहने वाला है वो 45.80 रहने वाला है। इसी तरह अगर हम एएलसी की बात करेंगे, उसके लिए प्रीवियस कट ऑफ 46 था और जो new cut off expected cut off रहने वाला है वो 41.90 रहने वाला है। इसी के पास, इसी के आसपास कट ऑफ रहने वाला है। याद रखना, फिर से मैं आपको ये बता दूं कि ये रियल कट ऑफ नहीं है, ये सिर्फ एनालिसिस है कि एक्सपेक्टेड इसी के आसपास कट ऑफ रहने वाला है। पीएसपी की अगर हम बात करेंगे 45.99 प्रीवियस कट ऑफ था और 39.25 न्यू कट ऑफ रहने वाला है। सोशल कास्ट का प्रीवियस कट ऑफ 50 था और इसका जो न्यू कट ऑफ रहने वाला है वो 47.28 रहने वाला है। यहाँ पर बहुत सारे अंडर ग्रेजुएट्स के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशी का मौका है। बहुत सारे हायर एजुकेशन स्टूडेंट्स ने अपने पोस्ट्स विड्रा किए हैं। ऑलमोस्ट 800 से ऊपर स्टूडेंट्स ने अपना जो पोस्ट है वो विड्रा किया है। अब जो न्यू सेकंड लिस्ट आने वाला है उसमें भी शायद कुछ ग्रेजुएट्स होंगे, तो कट ऑफ बहुत लो रहने वाला है और ये प्रोसेस बहुत टाइम तक चलने वाला है। यहाँ पर अगर हम बारामूला डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे, प्रीवियस कट ऑफ आप यहाँ से देख सकते हो। यहाँ पर मैं वीडियो को थोड़ा स्लो करूँगा। यहाँ पर आप प्रीवियस कट ऑफ देख सकते हो अलग अलग कैटेगरी के लिए और न्यू कैटेगरी के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो इतना एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाला है। इसी तरह अगर हम बडगाम डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो प्रीवियस कट ऑफ और new cut off. Open merit के लिए 50.25 था प्रीवियस और न्यू कट ऑफ 47.90 रहने वाला है। इसी तरह एससी के लिए 41.32 और न्यू जो कट ऑफ रहने वाला है वो 36.48। बाकी यहाँ पर आप बाकी कैटेगरी के लिए देख सकते हो, यहाँ पर आप देख सकते हो ये प्रीवियस कट ऑफ है और ये न्यू कट ऑफ रहने वाला है। अगर हम डोडा डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे प्रीवियस कट ऑफ और न्यू कट ऑफ की, ओपन मेरिट के लिए 49.99 था और जो न्यू कट ऑफ रहने वाला है वो 46.82 है। और एससी की बात करेंगे प्रीवियस कट ऑफ 43.17 है और जो न्यू कट ऑफ रहने वाला है 40.73। इसी तरह बाकी कैटेगरी के लिए आप देख सकते हो। अगर आपको ये पीडीएफ चाहे तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। इसी तरह अगर हम गांदरबल डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे, यहाँ पर अगर हम न्यू कट ऑफ की बात करेंगे ओपन मेरिट के लिए 48.15 रहने वाला है, एससी के लिए 41.28, आरबीआई के लिए 46.44, एसटी के लिए न्यू कट ऑफ रहने वाला है 41.55, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 47.38, एएलसी आईबी के लिए 46.20। यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स कहेंगे आरबीआई के लिए 46 ही है या सोशल कास्ट के लिए ज़्यादा क्यों है, क्योंकि ये डिपेंड करता है पोस्ट्स पे भी। अगर ज़्यादा पोस्ट्स हो गए तो कट ऑफ लो रहने वाला है, अगर कम पोस्ट्स हो गए तो कट ऑफ बहुत हाई होगा। क्योंकि अगर चार स्टूडेंट्स ने 90 90 90, अगर उनमें से किसी को 0.5 या 0.6 डिफरेंस है तो कट ऑफ तो वही रहेगा 90 90.6। इसीलिए यहाँ पर सोशल कास्ट के लिए बहुत सारे कम पोस्ट्स हैं, इसीलिए उसके लिए हाई कट ऑफ रहने वाला है। इसी तरह अगर हम जम्मू की बात करेंगे न्यू कट ऑफ की, यहाँ पर आप देख सकते हो ओपन मेरिट के लिए 47.78, एससी कैटेगरी एससी कैटेगरी के लिए 42.23, आरबीआई के लिए 42.66, एसटी कैटेगरी के लिए 36.74। इसी तरह आप बाकी कैटेगरी के लिए देख सकते हो। यहाँ पर ST, EWS, ALC, PSP, social caste category के लिए आप खुद भी ये चेक कर सकते हो क्या कट ऑफ रहने वाला है। इसी तरह अगर हम किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट के लिए न्यू कट ऑफ देखेंगे ओपन मेरिट के लिए 49.15, एससी कैटेगरी के लिए 41.45, आरबीआई के लिए 46.34, एसटी के लिए 39.45। याद रखना ये पिछले कट ऑफ के एनालिसिस थ्रू हमने न्यू कट ऑफ निकाला है, इसी के आसपास न्यू कट ऑफ रहने वाला है। इसी तरह अगर हम कुलगाम डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे न्यू कट ऑफ की, ओपन मेरिट के लिए 51.8 रहने वाला है, एससी कैटेगरी के लिए 42.23, आरबीआई कैटेगरी के लिए 46.75, एसटी कैटेगरी के लिए 37.45। इसी तरह आप बाकी कैटेगरी के लिए भी देख सकते हो, ईडब्ल्यूएस के लिए, एएलसी के लिए, पीएसपी के लिए और सोशल कास्ट के लिए। और यहाँ पर रही बात पीडब्ल्यूडी लिस्ट की कि कब पीडब्ल्यूडी लिस्ट आने वाला है। पिछली बार एक नोटिस निकाली गई थी, उसमें जीएडी अभी भी टाइम लगा रहा है। Jkssb वालों ने वो मेंशन किया था कि जीएडी अभी भी उसके लिए टाइम लगा रहे हैं। क्यों ये ऐसा करते हैं वो जीएडी को पता है, इसमें कोई हाथ Jkssb वालों का नहीं है, इसलिए अभी तक कोई भी दूसरी नोटिफिकेशन नहीं आई पीडब्ल्यूडी लिस्ट के लिए। यहाँ पर मैं आपको कोई भी फेक न्यूज़ नहीं देने वाला हूँ, क्योंकि अभी तक पीडब्ल्यूडी लिस्ट का कोई नोटिस नहीं निकाला है। पिछली बार एक ही नोटिस निकाली गई थी, वो हमने डिस्कस की थी।
उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना और वीडियो को प्लीज़ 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 लाइक करना। अगर वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।